हेलो दोस्तों, वेलकम बैक. आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं भारत एवं विश्व भूगोल के महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर। तो पहला क्वेश्चन लिखा गया आपका इसमें, कह रहा है कि भारत में मैंग्रोव वनस्पति का सर्वाधिक विस्तार किस राज्य में है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका पहला यहाँ पे पश्चिम बंगाल में। दोस्तों आगे बढ़ते हैं हम लोग। लिखा गया है, कह रहा है कि भारत के किस राज्य में मानसून का आगमन सबसे पहले होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका केरल में। उसके बाद लिखा कह रहा है कि भारत में सबसे कम वर्षा कहाँ होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका लेह में। आगे बढ़ते हैं हम लोग। कह रहा है कि तमिलनाडु में शीतकालीन वर्षा किन कारणों से होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका पश्चिम विक्षोभ से। आगे बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन लिखा है, कह रहा है कि स्वेज नहर का निर्माण कब प्रारंभ हुआ? तो देखिए यहाँ पे इसका आंसर लिखा गया आपका, कह रहा है स्वेज नहर मिस्र में स्थित है। कह रहा है कि यह नहर कहाँ स्थित है आपकी? स्थित है आपका है मिस्र में। यह भूमध्य सागर को लाल समुद्र से जोड़ता है। कह रहा है कि दोस्तों जोड़ने का काम करता है आपको, भूमध्य सागर को जोड़ता है लाल सागर से। कह रहा है कि इसका निर्माण जो है आपका, कह रहा है कि स्वेज नहर कंपनी ने स्टार्ट किया था अट्ठारह सौ उनसठ से लेकर के और चला कब तक था आपका अट्ठारह सौ उनहत्तर तक। ओके दोस्तों आगे बढ़ते हैं हम लोग। कह रहा है कि संसार की सबसे बड़ी पोतवाहक नहर है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका स्वेज नहर। देन कह रहा है कि स्वेज नहर कब बनकर तैयार हुआ, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका अट्ठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में। आगे लिखा गया है, कह रहा है कि स्वेज नहर की लंबाई कितनी है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका एक सौ अड़सठ किलोमीटर। आगे लिखा कह रहा है कि स्वेज नहर के दोनों सिरों पर स्थित पत्तन युग्म है, तो कहलाएगा आपका यहाँ पे पोर्ट सैयद और आपका स्वेज। ओके दोस्तों आगे बढ़ते हैं हम लोग। कह रहा है कि समुद्र पृथ्वी की सतह को लगभग कितना प्रतिशत घेरे हुए है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका इकहत्तर प्रतिशत। आगे बढ़ते हैं हम लोग। कह रहा है कि किस महाद्वीप को विषमताओं का महाद्वीप कहा जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका एशिया महाद्वीप। देन लिखा कह रहा है कि ओजोन क्षेत्र का निर्माण सर्वाधिक है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका अंटार्कटिका महाद्वीप के ऊपर। ओके दोस्तों आगे बढ़ते हैं हम लोग। कह रहा है कि दोनों ध्रुवों को जोड़ने वाली वह काल्पनिक रेखा जो भूमध्य रेखा को समकोण पर काटती है कहलाती है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका देशांतर रेखा। आगे बढ़ते हैं हम लोग।
कह रहा है कि वह कौन सा महाद्वीप है जहाँ एक भी ज्वालामुखी नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। इसके बाद लिखा कह रहा है कि डाइक क्या है? कह रहा है डाइक क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ज्वालामुखी निर्मित आंतरिक आपका यहाँ पे स्थलाकृति है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। कह रहा है कि एंडीज पर्वत उदाहरण है। कह रहा है कि एंडीज पर्वत उदाहरण किसका है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका उदाहरण है आपका एक वलित पर्वत का। इसके बाद कह रहा है कि संसार का सबसे नवीन, नवीन मीन्स नया वलित पर्वत क्या है या कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका हिमालय। आगे बढ़ते हैं हम लोग। कह रहा है कि सबसे तीव्र गति से अपना परिक्रमा पूरी करने वाला ग्रह क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बुध ग्रह। आगे बढ़ते हैं हम लोग। कह रहा है कि भारत के उत्तर से दक्षिण तक विस्तार कितना है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर। उसके बाद लिखा है, कह रहा है कि भारत का पूर्व से पश्चिम तक विस्तार कितना है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका दो हज़ार नौ सौ तैंतीस। देखिए बताया गया, कह रहा है कि आपका उत्तर से दक्षिण आपका यहाँ पे इतना है, देन आपका यहाँ पे पूरब से पश्चिम आपका यहाँ पे इतना है। ओके दोस्तों आगे बढ़ते हैं हम लोग। कह रहा है कि पश्चिमी घाट पर पाई जाने वाली वनस्पति का प्रकार कैसा है? तो इसका हो जाएगा आंसर आपका सदा हरित, जिसे कहते हैं हम लोग यहाँ पे ग्रीन फॉरएवर। आगे बढ़ते हैं हम लोग। कह रहा है कि कौन सा राज्य सहतूत रेशम उत्पादित करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका कर्नाटक। देन कह रहा है कि लीसा प्राप्त होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका चीड़ के वृक्ष से। आगे बढ़ते हैं हम लोग। कह रहा है कि भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका कर्नाटक में। आपने जो मूवी देखा था आपका के जी एफ, तो यहाँ पे देखिएगा आपका कह सकते हैं यहाँ पे कोलार गोल्ड फील्ड्स, तो देखिए यहाँ पे आपका कर्नाटक में ही स्थित है। देन कह रहा है कि तेंदू पत्ते का मुख्य उत्पादक राज्य है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका मध्य प्रदेश। आगे बढ़ते हैं हम लोग। कह रहा है कि मैंग्रोव किसे कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका लवण कच्छ का एक प्राकृतिक ये वन है। देन कह रहा है कि आपका भारत में वन महोत्सव कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका जुलाई के प्रथम सप्ताह में। ओके दोस्तों आगे बढ़ते हैं हम लोग।
कह रहा है कि संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा वर्ष 2011 को घोषित किया गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका अंतर्राष्ट्रीय वन वर्ष। आगे बढ़ते हैं। कह रहा है कि भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण, इसे कहते हैं, कह सकते हैं यहाँ पे हम लोग बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया का मुख्यालय कहाँ पे है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका कोलकाता में। देन कह रहा है कि फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पे स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका देहरादून की आपका उत्तराखंड में। आगे बढ़ते हैं हम लोग। कह रहा है कि चिपको आंदोलन का संबंध किससे है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका वनों के काटने से, वनों को काटने से रोकने से। देन कह रहा है कि चिपको आंदोलन किसने चलाया था? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सुंदरलाल बहुगुणा ने। आगे बढ़ते हैं हम लोग। कह रहा है कि राष्ट्रीय पर्यावरण शोध संस्थान कहाँ पर है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका नागपुर, जो कि महाराष्ट्र में है। देन कह रहा है कि Indian Institute of Forest Management की स्थापना कब और कहाँ की गई? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका 1981 में और भोपाल में। आगे बढ़ते हैं हम लोग। कह रहा है कि भारत में चंदन की लकड़ी के वन सबसे अधिक कहाँ पाए जाते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका नीलगिरी की पहाड़ियों में। दोस्तों लास्ट क्वेश्चन लिखा गया हमारे यहाँ पे। कह रहा है कि साइलेंट वैली के चर्चित होने का कारण क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका जैव विविधता एवं सदाबहार वन का संरक्षण। तो दोस्तों आज के लिए इतना। दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करिएगा, आगे इसको आप शेयर भी करिएगा। ओके दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग मी।